हेलो एवरीवन, तो भाई आज हम करेंगे एक्सरसाइज 1.4 का INTRODUCTION, ठीक है। तो आप भी हेडिंग लगा लो, INTRODUCTION लगा लो एक्सरसाइज 1.4 का। तो चलो शुरू करते हैं। देखो भाई, मैंने आपको एक बार बताया था कि रियल नंबर के अंदर दो तरीके के नंबर होते हैं। एक तो होता है आपका विदाउट डेसिमल और एक आपका था विद डेसिमल। ये था आपके मतलब कि minus one, zero, plus one, ऐसे सो वन इधर प्लस में चल रहा था, इधर नेगेटिव में चल रहा था, ठीक है। ये सारे के सारे थे, इनको क्या बोलते हैं, इंटीजर बोलते हैं, डिनोट करते हैं इनको जेड से, ठीक है। तो जो भी इंटीजर था, सपोज कर लो फाइव है, उसको मैं फाइव अपॉन वन लिख सकता हूँ। तो ये दोनों क्या हो गया आपके, देखो फाइव भी एक इंटीजर है, वन भी एक इंटीजर है, फाइव और वन के बीच में कुछ कॉमन भी नहीं है, मतलब ये पी अपॉन क्यू की फॉर्म में चलेगा, जहाँ पर पी और क्यू के बीच में कुछ कॉमन नहीं है, मतलब पी और क्यू को प्राइम नंबर है। तो जब पी और क्यू को प्राइम नंबर अपॉन की फॉर्म, इसका मतलब ये दोनों क्या हो गए, रेशनल नंबर हो गए, मतलब कि ये नंबर आपका क्या हो गया, रेशनल नंबर हो गया। तो इसी वजह से आपका जो with decimal, sorry without decimal जो भी नंबर था आपका क्या था, एक रेशनल नंबर था, ठीक है। ये बात कन्फर्म है। तो जो आपका विदाउट डेसिमल होता है, जैसे कि सपोज कर लो ट्वेंटी और ले लिया मैंने, ठीक है, तो मैं ट्वेंटी अपॉन वन लिख लूँगा। तो ये भी एक इंटीजर है, ये भी इंटीजर है, इसको मैं पी मान लूँ, इसको क्या मान लूँ, और दोनों के बीच में कुछ कॉमन नहीं, ये मतलब कि को प्राइम इंटीजर्स है, ठीक है। तो अपॉन में जब को प्राइम इंटीजर अपॉन में आते हैं तो वो बन जाता है रेशनल नंबर, तो ये भी क्या बन गया, रेशनल नंबर। तो एक बात आप इधर नोट कर रहे हो कि मतलब कि जो विदाउट डेसिमल वाला नंबर है ना, मतलब जो इंटीजर है, उसको अगर मैं रेशनल नंबर की फॉर्म में लिखूंगा तो उस रेशनल नंबर का जो डिनोमिनेटर होगा ना, वो हमेशा क्या होगा, वन होगा, मतलब कि क्या वो हमेशा क्या होगा, वन ही होगा, ठीक है। बाकी अब बात करते हैं भाई विद डेसिमल। देखो विद डेसिमल है ना, मैंने आपको बताया था कि तीन तरीके होते हैं। एक तो क्या था, टर्मिनेटिंग, ठीक है, टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर, जैसे कि मैंने लिखा था उधर आपका वन पॉइंट थ्री फाइव, ठीक है। एक था आपका क्या, नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग, ठीक है जी। इसका एग्जांपल सपोज कर लो कि वन पॉइंट टू सेवन, इसके ऊपर बार टू सेवन के ऊपर, मतलब टू सेवन टू सेवन ऐसे रिपीट करता चला जाएगा। और एक था आपका non terminating non repeating, non terminating and non repeating. तो ये आपका हो गया था इरेशनल नंबर। तो आपकी एक्सरसाइज 1.4 है ना, वो बेसिकली बेस्ड है किस पे, रेशनल नंबर पे। तो इसको तो हमने अभी पढ़ना ही नहीं है। और मैंने आपको बताया था जो टर्मिनेटिंग वाला होता है और नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग, ये दोनों क्या होते हैं, रेशनल नंबर होते हैं। मतलब ये भी आपका आर एन था, ये भी आपका आर एन था, ठीक है। क्यों था? क्योंकि मैं इसको पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख सकता हूँ। कैसे, लिख के देख लो। इसको मैं ऐसे लिख दूँ, ऐसे लिखूँगा, कुछ कैंसिल आउट होता तो कर लो, तो हो रहा आपका प-, पाँच से कट रहा है, ठीक है। पाँच दूनी दस, ये पाँच दूनी दस बच गया पाँच सात पैंतीस, तो ट्वेंटी सेवन अपॉन ट्वेंटी आ गया। Twenty seven integer twenty integer दोनों को प्राइम, मतलब इनके बीच में कुछ कॉमन भी नहीं है। मतलब कि ये पी अपॉन क्या की फॉर्म में चला गया और वहाँ पर पी और क्या हुआ आपका क्या है, को प्राइम नंबर, ठीक है। तो जब इंटीजर अपॉन की फॉर्म में हो, उनके बीच में कुछ भी कॉमन ना हो, मतलब कि को प्राइम इंटीजर अपॉन की फॉर्म में, तो वो क्या बन जाता है, रेशनल नंबर बन जाता है। इस वजह से आपका टर्मिनेटिंग वाला जो डेसिमल नंबर होता है ना, टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर, वो हमेशा क्या होता है, रेशनल नंबर होता है। अब बात आती थी कि इस पर नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग, उसको भी हम पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं, और वे पी और क्यू ऐसे इंटीजर होंगे जिनके बीच में कुछ भी कॉमन नहीं होगा, ठीक है। तो इसको मैंने बताया था आपको कन्वर्ट करने के लिए कि इसको ऐसे कंप्लीट लिख लेते हैं, ये जो आपका डॉट से पहले वाला होता है इसको सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, और जितने नंबरों पे बार होते हैं उतने ही नीचे नाइन लगा देते हैं, ठीक है। तो आपका ये आ गया था one twenty six upon nine nine. Cancel out होता तो कर लो इसको, तीन चौक बारह, तीन दूनी छः, तीन तीन नौ, तीन तीन नौ। तो देखो फोर्टी टू और थर्टी थ्री ये दोनों ऐसे इंटीजर हैं, ये भी इंटीजर है ये भी इंटीजर है, इनके बीच में कुछ कॉमन भी नहीं, मतलब कि को प्राइम इंटीजर अपॉन की फॉर्म, इसका मतलब ये क्या हो गया, रेशनल नंबर। तो जो आपका non terminating but repeating decimal number होता है ना, वो भी क्या होता है, रेशनल नंबर होता है, ठीक है। इतनी बात कन्फर्म भाई? अरे हाँ या ना? हाँ तो बताओ, ना तो बताओ। I think सबको क्लियर हो चुका है क्योंकि मैं इसको रिपीट ही कर रहा हूँ, ठीक है। तो भैया आपने देखा अभी मतलब कि टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर और नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर को मैं अपॉन की फॉर्म में कन्वर्ट कर सकता हूँ, और वहाँ पर अपॉन वाले इंटीजर होंगे, उनके बीच में कुछ भी कॉमन नहीं होगा, ठीक है। मतलब कि दोनों डेसिमल को मैं पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख सकता हूँ, जहाँ पर पी और क्यू इंटीजर होंगे जिनके बीच में कुछ भी कॉमन नहीं होगा। मतलब कि इन शॉर्ट एक लाइन में कहूँ तो डेसिमल जो टर्मिनेटिंग वाला डेसिमल है और नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग डेसिमल उसको मैं पी अपॉन क्यू की फॉर्म में कन्वर्ट कर सकता हूँ, जहाँ पर पी और क्यू को प्राइम नंबर होंगे, ठीक है। तो ये बात आपको पता है कि भाई ये भी रेशनल नंबर है, ये भी रेशनल नंबर है, बट अगर मैं आपको कोई पी अपॉन क्यू की फॉर्म में एक नंबर दे दूँ, ठीक है, जैसे सपोज कर लो मैंने दे दिया थ्री अपॉन एट, ये पी हो गया, ये क्या हो गया, और इनके बीच में कुछ कॉमन भी नहीं है, मतलब कि ये अपने आप में एक रेशनल नंबर तो है, रेशनल नंबर तो है, ठीक है। अब रेशनल नंबर आपके पास कौन कौन से, एक तो टर्मिनेटिंग डेसिमल वाला, एक नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग वाला, और एक आपके पास विदाउट डेसिमल वाला। विदाउट डेसिमल वाला रेशनल नंबर होता तो उसका जो डिनोमिनेटर है ना वो कंफर्म क्या मिलेगा, वन मिलेगा। क्या इसका डिनोमिनेटर वन है? नहीं। तो देखो ये पी अपॉन क्यू की फॉर्म में है, ये रेशनल नंबर तो है बट विदाउट डेसिमल वाला रेशनल नंबर नहीं है। विदाउट डेसिमल वाला रेशनल नंबर हमेशा इंटीजर होता है, ये इंटीजर थोड़ी है। इंटीजर होगा तो बच्चे मतलब कि उसका डिनोमिनेटर वन ही मिलेगा, इसका डिनोमिनेटर तो एट है, इसका मतलब ये, ये वाला तो है नहीं, तो या तो फिर ये वाला होगा या फिर ये वाला। तो ये रेशनल नंबर कौन से वाला है, आप इस चीज़ को कैसे बताओगे? मतलब मेरा क्वेश्चन यहाँ पर ये है कि ये एक रेशनल नंबर है, अगर ये रेशनल नंबर है तो ये टर्मिनेटिंग डेसिमल वाला है या नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग डेसिमल वाला है, क्योंकि ये भी एक रेशनल नंबर है, ये भी एक रेशनल नंबर है। तो अगर ये रेशनल नंबर है तो कौन सा, ये वाला है, ये वाला है। तो इस चीज़ को आप कैसे बताओगे? देखो इस चीज़ को आप है ना नाइन्थ क्लास में पढ़ चुके हो कि मतलब कि कोई भी रेशनल नंबर आपके सामने है तो उसको बताना कि भाई ये टर्मिनेटिंग वाला है या नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग वाला, ठीक है। एक एग्जांपल और देता हूँ आपको, वन अपॉन सेवन है जैसे दिया जी, तो इसको बताना एक बार मतलब कि ये, ये वाला है या फिर ये वाला है, कौन सा है। देखो आपने नाइन्थ क्लास में इस चीज़ का आंसर पता कैसे दिया था, डिवाइड करके, कि आप इसका मतलब कि ये क्या एक्चुअल में मतलब अपॉन की फॉर्म में है, तो मतलब कि आठ से तीन को डिवाइड करोगे आप इधर, ठीक है, हो क्या रहा है इधर, आठ तीन को डिवाइड कर रहा है, जैसे पी अपॉन क्यू है, इसका मतलब क्या है, पी को क्यू डिवाइड कर रहा है, ठीक है, ऐसे ही सेवन वन को डिवाइड कर रहा है। तो उधर हम जब डिवाइड करते थे ना, तो अगर हमारा रिमाइंडर जीरो आ गया था तो, तो भाई वो टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर था, और अगर हमारी रिमाइंडर रिपीट करना शुरू कर देता था तो वो क्या था उधर, वो था भाई non terminating but repeating rational number, ठीक है। तो अभी मैं कर को करके दिखाता हूँ आपको एक बार, इस, इसको इतना स्नैप कर लो आप कॉपी में, फिर आगे चलते हैं। कर लिया, तो थ्री अपॉन एट है, इसको बताना कि कौन सा टर्मिनेटिंग है, टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर है या फिर भाई non terminating but repeating rational number, ठीक है, डेसिमल नंबर वाला रेशनल नंबर है। इनके अंदर से कौन सा, ये वाला है, ये वाला है। तो इसको करते थे भाई किससे, डिवीजन से। तो मैं बताता हूँ डिवीजन से कैसे करते थे। इसको आप करोगे आठ से तो ना जाने की ज़ीरो डेसिमल आठ तिया चौबीस, ठीक है, बच गए छः, फिर तारली जीरो, आठ सात छप्पन, बच गया कितना चार, आठ पाँच चालीस। तो आपका देखो, आपका जो देखो ये जैसे कि मैं आठ बटे चार लिख दूँ तो जो कैंसिल आउट होके आता है वो दो आया, तो वो क्या था, कोशेंट था। तो इसका मतलब जो आपका आंसर आएगा वो क्या आएगा, ये कोशेंट आएगा और ये क्या आपका टर्मिनेटिंग है। तो मतलब कि थ्री अपॉन एट का आंसर क्या आएगा, ये आएगा। और ये अपने आप में क्या है, एक टर्मिनेटिंग है, क्योंकि पाँच पे जाके वो टर्मिनेट हो चुका है, ठीक है। तो कौन से वाला है, टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर, ठीक है जी। अब मैं आपको क्या दे दूं, वन अपॉन सेवन है, तो इसको बताओ कि मतलब कि ये टर्मिनेटिंग है या नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग है, कौन सा रेशनल नंबर है। देखो दोनों ही रेशनल नंबर होते हैं, आपको पता है वन है सेवन है, को प्राइम नंबर है, अपॉन की फॉर्म में रेशनल नंबर तो है ये, बट आपको ये नहीं पता कि मतलब भाई टर्मिनेटिंग वाला है या फिर नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग वाला है। उसको करते हैं डिवीजन से, ठीक है। तो अगर आप इसको डिवाइड करोगे ना तो आपके रिमाइंडर में लिख रहा हूँ, वो पता क्या क्या आएंगे, आपके रिमाइंडर आएंगे three two six four five one, और इसके बाद है ना फिर से आपका रिमाइंडर रिपीट हो जाएगा, मतलब कि फिर से थ्री आएगा, फिर से टू आएगा, फिर से सिक्स आएगा, फिर से फोर आएगा, फिर से फाइव आएगा, ठीक है, ऐसे सो ऑन और वन आएगा, ऐसे सो ऑन रिपीट करता चला जाएगा आपका। तो जब भी आप आपका रिमाइंडर मतलब जब भी आपका रिपीट करता है ना रिमाइंडर, तो उस केस में आपका ये नंबर पता क्या होता है, ये आपका होता है नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग। ओके जी, इसका आंसर पता क्या आएगा, इसका आंसर आएगा आपका zero point one four two eight five seven. फिर उसके बाद ये चीज़ लगातार रिपीट होती चली जाएगी, क्योंकि आपके रिमाइंडर रिपीट हो रहे हैं तो ये चीज़ रिपीट होती चली जाएगी, ठीक है। अगर यकीन नहीं आता तो भैया आप ये डिवीज़न आपकी बुक में पेज नंबर सत्रह पे इसको देख लो, ये ये वन अपॉन सेवन का, ठीक है जी। तो देखो मतलब कि इशू ये था कि आपके पास वो कोई भी जान पूछ कर पी अपॉन क्या वो एक रेशनल नंबर देगा जहाँ पर पी एंड क्या वो क्या है, को प्राइम इंटीजर्स। तो आपसे पूछेगा मतलब कि ये भाई टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर है या फिर non terminating, non terminating but repeating, क्योंकि ये भी एक रेशनल नंबर होता है, ये भी एक रेशनल नंबर होता है, और आपको पता है ये रेशनल नंबर तो है, तो भाई ये वाला है ये वाला, तो आप ऐसा करके बताते थे। बट भाई ये मेथड है ना, ये मेथड ये काफ़ी लेंथी पड़ जाता है, मतलब कि डिवीज़न करना काफ़ी लेंथी पड़ जाता है। जैसे कि इधर आप दे रहे हो काफ़ी लेंथी डिवीज़न है, ठीक है। तो इस चीज़ से बचने के लिए और विद इन सेकेंड मतलब कि आपका आंसर क्लिक आप कर दो, इसके लिए उन्होंने ना कुछ एक थ्योरम वगैरह बनाई है अपनी तरफ से। तो अब हम उन थ्योरम को करेंगे और इन्हीं थ्योरम पर बेस्ड आपका क्या है, एक्सरसाइज 1.4 है, ठीक है। अच्छी अच्छी थ्योरम है ये कि जिनसे कि आप बता सको कि कोई प्राइम मतलब कि कोई रेशनल नंबर आपके सामने पी अपॉन क्या हुआ है, आप देख मतलब कि उसका आप डिनोमिनेटर ही देखोगे, ठीक है। और डिनोमिनेटर देखते के साथ आप बता दो कि भाई यहाँ टर्मिनेटिंग है या टर्मिनेटिंग या नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग है, ठीक है। तो थ्योरम को कर लेते हैं। तो आप अपनी एन सी ई आर टी की बुक निकाल लो और पेज नंबर 16 पे आ जाओ बच्चे, और उस पर है थ्योरम 1.5, ठीक है। तो थ्योरम 1.5 पता क्या कहती है आपसे कि वो कहती है, क्या कहती है, देखो वो कह रही है कि मतलब let x be a rational number, मतलब एक्स एक रेशनल नंबर है हुज डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेट्स, मतलब एक ऐसा रेशनल नंबर है एक्स जिसका डेसिमल एक्सपेंशन टर्मिनेट करता है, ठीक है, टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन वाला rational number. Then x can be express है इन फॉर्म पी अपॉन क्यू। तो आप एक्स को है ना पी अपॉन क्यू की फॉर्म में राइट कर सकते हो, जहां पर पी और क्यू को प्राइम होंगे, ठीक है। And the prime factorization of Q is of form two raise to power n multiplied five raise to power m, ठीक है, where m and n are non negative integer, मतलब जहाँ पर एम और एन इंटीजर तो हैं बट कैसे, नॉन नेगेटिव, मतलब कि नॉन नेगेटिव इंटीजर कौन से है, 0 1 2 3 4 5 ऐसे सो ऑन, ठीक है। मतलब एम और एन की वैल्यू 0 1 2 3 4 5 ऐसे सो ऑन पॉजिटिव इनफाइनाइट तक कुछ भी हो सकती है, और पी और क्यू दो इंटीजर है बट उनके बीच में कुछ भी कॉमन नहीं है। तो थ्योरम को मैं आपको समझाता हूँ एक बार, डिकोड करता हूँ थ्योरम को, कि थ्योरम आपसे ये कह रही कि एक्स आपके पास एक टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर है। अगर वो टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर है तो आपको पता है वो एक रेशनल नंबर तो है ही। तो मतलब x एक ऐसा रेशनल नंबर है जो टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर है, ठीक है। तो आप उस x को है ना p अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख सकते हो। देखो रेशनल नंबर है तो उसको p अपॉन क्यू की फॉर्म में तो आप लिखोगे लिखोगे, ठीक है। और जहाँ पर p और क्यू के बीच में कुछ भी कॉमन नहीं होगा, मतलब कि को प्राइम नंबर होंगे, तो जब आप x को p अपॉन क्यू की फॉर्म में कन्वर्ट करते हो ना, जहाँ पर उनके बीच में कुछ भी कॉमन नहीं है, तो जो आपका क्यू आया, मतलब जो डिनोमिनेटर आया, उसका आप अगर प्राइम फैक्टराइजेशन करते हो तो उसके प्राइम फैक्टराइजेशन के अंदर है ना टू की पावर एम और फाइव की पावर एम यही होंगे। मतलब कि सीधी सीधी बात मैं कहूँ तो क्या का जो प्राइम फैक्टराइजेशन होगा ना उसके अंदर टू एंड फाइव ही होंगे, दो और पाँच के अलावा कोई तीसरा नंबर नहीं आएगा, ठीक है। अगर कोई तीसरा नंबर आ गया दो और पाँच के अलावा, सपोज कर लो सेवन आ गया, ठीक है, तो वो नंबर रेशनल नंबर तो होगा बट नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग वाला केस हो जाएगा, ठीक है। तो ये बात हम बाद में डिस्कस करेंगे, मतलब कि कौन सा केस हो जाएगा। बस अभी के लिए आप इतना ध्यान रखो कि x क्या है, कोई रेशनल नंबर है, और कौन से वाला, टर्मिनेटिंग डेसिमल वाला, ठीक है। तो मैं x को है ना p अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख सकता हूँ, जहाँ पर p और क्यू के बीच में ये क्या है, को प्राइम है, मतलब कुछ भी कॉमन नहीं है। और क्यू का prime factor two and five ही होंगे, ठीक है भाई। इसके प्राइम फैक्टर के अंदर टू और फाइव ही होगा। अब टू रिपीट भी हो सकता है, मान लो कि एन टाइम रिपीट होगा, टू की पावर एन और पाँच पता नहीं कितनी बार रिपीट होता है, फाइव की पावर एम, ठीक है। और आपका m zero one two three four five ऐसे so on, n zero one two three four five ऐसे सो ऑन पॉजिटिव इनफाइनाइट तक जाएगा, ठीक है। तो ये बात आपसे कहता है वो ओनली। अब देखो उसने बताया कि क्या होगा प्राइम फैक्टर क्या होगा, टू एन और फाइव एम। तो जब मैंने बताया कि एन जीरो हो सकता है, इसका मतलब अगर कभी एन जीरो हो गया तो उस केस में टू की पावर जीरो इंटू फाइव की पावर एम है, ठीक है। तो उस केस में जो क्या होगा ना वो ओनली, देखो किसी की पावर जीरो क्या होती है, वन होती है, तो वन मल्टीप्लाई फाइव की पावर एम हो जाएगा, ठीक है। तो वन मल्टीप्लाई फाइव की पावर एम का मतलब ओनली फाइव की पावर एम। तो हो सकता है जो क्या होगा प्राइम फैक्टर होगा ना वो, जब एन आपका जीरो हो गया तो फाइव की पावर एम हो जाए, या कभी हो सकता है एम जीरो हो जाए तो क्या होगा प्राइम फैक्टर क्या होगा, टू की पावर एन हो जाए, ठीक है। या फिर क्या होगा प्राइम फैक्टर क्या होगा, ये भाई टू भी हो टू भी हो और फाइव भी हो। मान लो कि फाइव एम टाइम है और टू एन टाइम है। कैमरे पर आया नहीं था, मेरे को दोबारा रिपीट करना पड़ेगा मेरे को। देखो वो बोला कि मतलब कि क्या होगा प्राइम फैक्टर टू की पावर एम मल्टीप्लाई फाइव की पावर एम की फॉर्म में होना चाहिए, ठीक है। और एम और एन आपके जीरो से one two three four four five ऐसे कुछ भी हो सकते हैं। तो सपोज कर लो कि एन कितना हो गया मेरा, जीरो हो गया, जीरो हो गया। अब किसी की पावर जीरो क्या होती है, वन होती है, और फाइव की पावर एम हो गया, तो ये क्या हो जाएगा आपका वन मल्टीप्लाई फाइव की पावर एम, तो ये इक्वल टू हो जाएगा फाइव की पावर एम के ओनली, ठीक है। तो आपका जो क्या हुआ है ना इस केस में, उसका क्या होगा प्राइम फैक्टर ओनली फाइव की पावर एम को कंटेन करेगा। अगर एम जीरो हो गया तो क्या होगा प्राइम फैक्टर ओनली टू की पावर एन को कंटेन करेगा, क्योंकि इधर फाइव की पावर जीरो इसका मतलब टू की पावर एन ही होगा, क्योंकि इसका मतलब हो जाता है वन, ठीक है। और या फिर क्या होगा फैक्टर है वो प्राइम फैक्टर है वो टू की पावर एन मल्टीप्लाई फाइव की पावर एम को ही कंटेन करेगा, ठीक है। तो मेरे कहने का मतलब ये है, अगर ये बंदा टर्मिनेटिंग डेसिमल वाला हुआ तो इसका जो डिनोमिनेटर उसका प्राइम फैक्टर या तो दो और पाँच दोनों को कंटेन करेगा, या ओनली दो को कंटेन करेगा, या फिर पाँच को कंटेन करेगा, ठीक है। दो और पाँच के अलावा भाई कोई तीसरा नंबर यहाँ पर अलाउड नहीं होगा। ये चीज़ आपको धीरे धीरे एग्जाम्पल से समझ में आएगी, ठीक है। तो एक एग्जाम्पल ले लेता हूँ मैं, आपकी बुक से उठाते हैं, आपकी बुक से उठाते हैं बच्चे, मतलब कि उसने सपोज कर लो three zero point three seven five एक टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर दिया। अगर ये टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर है तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ, ऐसे लिख सकता हूँ ना जी, बिल्कुल। और इसको ऐसे लिख सकता हूँ मैं टेन की पावर थ्री थ्री, ठीक है। और इसको मैं ना फर्दर ऐसे लिख सकता हूँ, क्या तीन सौ पिचहत्तर अपॉन टू की पावर थ्री फाइव की पावर थ्री, ठीक है। और तीन सौ पिचहत्तर को मैं पता कैसे लिख सकता हूँ, थ्री मल्टीप्लाई फाइव की पावर थ्री और, और टू की पावर थ्री अपॉन वो सॉरी अपॉन में फाइव की पावर थ्री, ठीक है। ये फाइव की पावर थ्री फाइव की पावर थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा, ये आपका आ जाएगा थ्री अपॉन एट। तो ये एक डेसिमल नंबर था, इसको मैंने पी अपॉन क्या की फॉर्म में भेज दिया। और इधर जो क्या हुआ है ना उसका आप प्राइम फैक्टर करते हो तो वो आता है टू की पावर थ्री। तो किस फॉर्म में ये टू की पावर थ्री इंटू फाइव की पावर जीरो इस फॉर्म में है ना। तो वही चीज़ तो उसने बोली, अगर ये टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर है तो इसको मैं पी अपॉन क्या की फॉर्म में कन्वर्ट करूंगा, जहां पर क्या का प्राइम फैक्टर बच्चे टू की पावर एम, एम इधर टू की पावर एन इंटू फाइव की पावर एम, यहाँ पर एन क्या है थ्री है और एम क्या आपका जीरो है, ठीक है। मतलब कि टू और फाइव ही होंगे।
अब पावर ज़ीरो है, इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब क्या हो गया भाई कि ओनली टू की पावर थ्री है, क्योंकि इसका मतलब तो वन होता है, ठीक है। तो जो प्राइम फैक्टर होगा ना उसके अंदर आपका या तो टू की पावर समथिंग मिलेगा या ओनली फाइव की पावर समथिंग मिलेगा। अगर टू की पावर समथिंग है ओनली तो इसका मतलब क्या है, फाइव की पावर ज़ीरो है, ठीक है। अगर आपकी फाइव की पावर समथिंग है ओनली, मान लो टेन है और कुछ नहीं, इसका मतलब क्या है, टू की पावर ज़ीरो भी वहाँ पर मौजूद है और इसको वन लिखते हैं इसलिए इसको दिखाते नहीं है, ठीक है जी। तो धीरे धीरे और क्लियर हो जाएगा आपको। आप एक एग्जांपल देखो, जैसे कि वो बोल दे आपको कि ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर, तो आप इसको लिखोगे ऐसे, ठीक है, और इसको मैं लिख सकता हूँ ऐसे जी, टू की पावर थ्री, ये टू की पावर थ्री और फाइव की पावर थ्री, जैसे ऊपर लिखा था मैंने, ये अब की बार ये कैंसिल आउट हो गया, तो ये थर्टीन अपॉन फाइव की पावर थ्री। अब टू की पावर इसको ज़ीरो भी लिख सकता हूँ मैं, देखो ओनली फाइव की पावर थ्री बचा मेरे पास, ठीक है, ये बचा ना, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ मल्टीप्लाई वन, और क्या वन को मैं ऐसे लिख सकता हूँ ऐसे, ठीक है। तो मेरा कहने का मतलब इतना ही है कि इसको मैंने इस नंबर में कन्वर्ट कर दिया पी अपॉन क्यू में, जहाँ पर क्या हुआ है ना, क्यू का प्राइम फैक्टर ओनली फाइव की पावर थ्री को कंटेन करता है। फाइव की पावर थ्री को कंटेन करने का मतलब क्या है कि फाइव की पावर थ्री मल्टीप्लाई टू की पावर जीरो कंटेन करता है, मतलब इसका प्राइम फैक्टर ओनली टू और फाइव को ही कंटेन करता है, या फिर आप कह सकते हैं कि ओनली फाइव की को ही कंटेन करता है, ठीक है। चलो एक एग्जांपल और ले लेता हूँ मैं, जैसे zero point zero eight seven five, इसको मैं लिख सकता हूँ आपका आठ सौ पचहत्तर बटे में टेन की पावर फोर, ठीक है, और इसको आठ सौ पचहत्तर को सेवन इंटू फाइव की पावर थ्री, मतलब एक सौ पच्चीस सात आठ सौ पचहत्तर होते हैं आपके, ठीक है। और इसको मैं लिख दूँ फाइव की पावर थ्री मल्टीप्लाई फाइव की पावर वन और टू की पावर फोर। देखो टेन को लिख सकता हूँ मैं टू की पावर, टेन की पावर फोर को लिख सकता हूँ टू की पावर फोर, फाइव की पावर फोर, ठीक है। और फाइव की पावर फोर को मैं फाइव की पावर थ्री, फाइव की पावर वन इंटू टू की पावर फोर ऐसे लिख सकता हूँ। अब ये कैंसिल आउट हो गया, तो मेरे पास क्या है, ये आया ये, ठीक है। तो ये पी अपॉन क्यू की फॉर्म में हो गया, जिसका क्यू जो नंबर है ना, क्यू का जो प्राइम फैक्टर वो ओनली फाइव और टू को ही कंटेन करता है, ठीक है। तो ये डेसिमल नंबर इस नंबर के अंदर कन्वर्ट हो गया। तो आपका एक चीज़ आपसे, आप इधर से कंक्लूड कर गए कि क्यू अगर आपका क्या है, मतलब कोई भी नंबर एक्स इधर क्या था ये था, इधर एक्स क्या था ये था, इधर एक्स क्या था ये था। तो अगर आपका एक्स क्या टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर है, अगर आपका एक्स टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर है तो उसको मैं पी अपॉन क्यू की फॉर्म में कन्वर्ट कर सकता हूँ, जहाँ पर पी और क्यू के बीच में कुछ कॉमन होगा नहीं, जैसे यहाँ पर कुछ कॉमन नहीं, यहाँ पर कुछ कॉमन नहीं, यहाँ पर भी कुछ कॉमन नहीं, ठीक है। और जो क्यू होगा उसका प्राइम फैक्टर टू और फाइव को कंटेन करेगा ओनली, ठीक है। ओनली टू को कंटेन करता है, इसका मतलब फाइव की पावर जीरो चल रही है। ओनली फाइव को जीरो कंटेन करता है तो इसका मतलब टू की पावर जीरो चल रही है, ठीक है। जैसे इधर था, इधर वो ओनली टू की पावर थ्री को कंटेन कर रहा था, इसका मतलब फाइव की पावर जीरो चल रही थी। इधर वो ओनली फाइव की पावर थ्री को कंटेन कर रहा था तो इसका मतलब टू की पावर जीरो चल रही थी। इधर वो दोनों कंटेन कर गया। तो सीधी सीधी एक लाइन के अंदर मैं बात कहूँ, ये कंक्लूजन निकल के आता है कि वो टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर वाला रेशनल नंबर होता है जो, कौन सा टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर वाला रेशनल नंबर, उसको मैं पी अपॉन क्यू की फॉर्म में कन्वर्ट कर सकता हूँ, जहाँ पर जो क्यू होगा ना उसका प्राइम फैक्टर वो टू और फाइव को कंटेन करेगा, ठीक है। अब टू की पावर कुछ भी हो सकती है और फाइव की पावर भी कुछ भी हो सकती है, बट वो तीसरा नंबर कंटेन नहीं करेगा। अगर वो तीसरा नंबर कंटेन कर गया ना तो वो रेशनल नंबर नहीं होगा, वो रेशनल नंबर तो होगा बट वो टर्मिनेटिंग वाला नहीं होगा, टर्मि-, नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग वाला होगा, ठीक है। उस चीज़ को मैं आपको बताऊंगा प्रूव करके। तो उससे पहले आप है ना देखो ये थ्योरम है, एक रिजल्ट है मतलब, बाकी आपको भाई याद रहे तो आप इसको आप ऐसा कैसा स्नैप कर सकते हो। बाकी भाई देखो मेरी वीडियो कौन सी डिलीट हो रही है, वीडियो के अंदर सब कंटेंट एज, एज it is रहेगा, तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको मतलब थ्योरम डायरेक्ट उधर बुक से समझ में आ जाएगी कि नहीं आ जाएगी। अगर नहीं आती तो आप ये एग्जाम्पल वगैरह नोट डाउन कर लेना, इसको स्नैप, स्नैप कर लो, ठीक है। और मैं चलता हूँ फिर आगे। तो भाई आपने अभी 1.5 थ्योरम पढ़ी, उसमें क्या था, x क्या है, टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर वाला रेशनल नंबर है, ठीक है। तो मैं x को p अपॉन क्यू की फॉर्म में कन्वर्ट करा, जहाँ पर क्यू के प्राइम फैक्टर्स भाई टू की पावर एन मल्टीप्लाई फाइव की पावर एम की फॉर्म में होंगे, जहाँ पर एन और एम कुछ भी हो सकता है, ठीक है, पावर में। तो ये बात आपने अभी पढ़ी। तो अब हम करेंगे इसी बात का कन्वर्ट, मतलब इस बात का उल्टा हम प्रूव करेंगे। मतलब मेरे कहने का मतलब ये है कि मैं अगर आपको कोई रेशनल नंबर देता हूँ आर एन, ठीक है, पी अपॉन क्यू कोई भी आपके पास रेशनल नंबर है, और जब मैं उस क्यू के प्राइम फैक्टर्स निकालता हूँ और वो प्राइम फैक्टर टू की पावर एन और फाइव की पावर एम की फॉर्म में आ जाता है, आता है तो, तो क्या ये P upon Q rational number terminating decimal number होगा? ये चीज़ मैं आपसे पूछ रहा हूँ। मतलब आपको मैंने कोई रेशनल नंबर दिया पी अपॉन क्यू, जहाँ पर क्यू का आपने प्राइम फैक्टर किया, उसका प्राइम फैक्टर टू और फाइव को कंटेन करता हूँ, ठीक है। तो क्या ये rational number terminating decimal number होगा या फिर नहीं होगा, ये आप नहीं बताना है, क्योंकि कोई भी रेशनल नंबर या तो टर्मिनेटिंग होगा या फिर नॉन टर्मिनेटिंग रिपीटिंग होगा। तो बट आपको पता है कि भाई ये ओनली टू और फाइव को कंटेन करता है, तो ये बंदा हमेशा टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर ही होगा या फिर नहीं होगा, ये चीज़ आपने बतानी है। तो अगर मैं कहूँ ना कि ये बंदा हमेशा टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर होगा, तो ये बात हंड्रेड परसेंट सच है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये बात और ये बात एक दूसरे के अपोजिट और दोनों बिल्कुल सच बात है कि अगर आपके पास कोई टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर है तो उसको पी अपॉन क्यू की फॉर्म में कन्वर्ट कर सकता हूँ, उसका प्राइम फैक्टर, अ, टू और फाइव की फॉर्म में होगा, ठीक है। या फिर कोई रेशनल नंबर है पी अपॉन क्यू की फॉर्म में, देखो यहाँ पर डेसिमल नंबर गिवन था, डेसिमल नंबर से हम रेशनल नंबर पर आए थे और फिर हम प्राइम फैक्टर के ऊपर गए थे, ठीक है। यहाँ पर बच्चे रेशनल नंबर गिवन है, यहाँ पर टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर के ऊपर जाएँगे। यहाँ पर डेसिमल फॉर्म गिवन थी, पी अपॉन क्यू की फॉर्म में आया, यहाँ पर पी अपॉन क्यू की फॉर्म गिवन है, डेसिमल फॉर्म में आऊँगा, ठीक है मैं। तो यहाँ पर क्या है कि पी अपॉन क्यू की फॉर्म में और क्यू का प्राइम फैक्टर भी टू की और फाइव की फॉर्म में है, तो ये वाला रेशनल नंबर पी क्यू हमेशा एक टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर ही देगा, ठीक है। अब इस चीज़ को हम प्रूफ करेंगे और इसी को उसने प्रूफ करके जब दिखाया ना तो बता दिया थ्योरम वन पॉइंट सिक्स, ठीक है। तो एक्चुअल में हम बात कर रहे हैं थ्योरम वन पॉइंट सिक्स की, ठीक है। तो इस चीज़ को हम प्रूव करेंगे। तो सपोज कर लो कि मैंने आपको पी और क्यू एक रेशनल नंबर दिया पी अपॉन क्यू की फॉर्म में, पी मेरा उधर चल रहा है थ्री और क्यू चल रहा है मेरा एट, ठीक है। तो मैंने भाई इसका प्राइम फैक्टर किया, इसका प्राइम फैक्टर मेरा क्या आया टू की पावर थ्री, ठीक है जी, टू की पावर थ्री मतलब कि प्राइम फैक्टर मेरा टू की पावर थ्री मतलब कि टू की पावर थ्री इंटू फाइव की पावर जीरो इस फॉर्म में है। तो अगर मैं इसको डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करना चाहूँ तो पता कैसे कर सकता हूँ, मतलब देखो अब ध्यान से देखना क्या कलाकारी होगी। थ्री अपॉन एट को कैसे लिख सकता हूँ मैं, थ्री, ये रेशनल नंबर था आपका three upon eight, three upon eight को मैं लिख सकता हूँ थ्री अपॉन टू की पावर थ्री, ऐसे लिख सकता हूँ। अब मैं ऊपर नीचे दोनों तरफ फाइव की पावर थ्री से मल्टीप्लाई ऊपर कर दूँ और फाइव की पावर थ्री से मल्टीप्लाई नीचे कर दूँ तो कुछ फ़र्क पड़ेगा, क्योंकि सेम नंबर से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करने से कुछ इफेक्ट नहीं पड़ता, ठीक है। तो टू की पावर थ्री थी तो मैंने फाइव की पावर थ्री नीचे लगाई मल्टीप्लाई में, फाइव की पावर थ्री ऊपर लगाई मल्टीप्लाई में, ठीक है, कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। बट ये ऐसा करने से ना आपका ये देखो क्या बन गया, टेन की पावर थ्री बन गया, क्योंकि टू की पावर थ्री फाइव की पावर थ्री, इसका मतलब क्या है टू मल्टीप्लाई फाइव की पावर थ्री, इसका मतलब टेन की पावर थ्री। तो ये आपका बन गया भाई थ्री मल्टीप्लाई पाँच का क्यूब होता है आपका एक सौ पच्चीस अपॉन में टेन की पावर थ्री, ठीक है। और ये बन गया तीन सौ पिचहत्तर बटे में हज़ार, और ये भाई point zero point three seven five, और ये आ गया आपका टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर, क्योंकि पाँच के ऊपर टर्मिनेट कर गया। ये क्या है आपका टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर, ठीक है भाई। एक और एग्जांपल लूँ, एक और कर लेते हैं जी। आप सपोज कर लो मैंने आपसे बता दिया कि तेरह बटे एक सौ पच्चीस है, ठीक है, ठीक है जी। आपने क्या किया, इसका प्राइम फैक्टर किया, तो इसका प्राइम फैक्टर आया आपका five multiply five multiply five, five मतलब कि पाँच की पावर तीन, और इसको मैं लिख सकता हूँ ऐसे कि मैं दो की पावर तीन से नीचे मल्टीप्लाई कर दूँ और ऊपर मल्टीप्लाई कर दूँ, कोई फ़र्क पड़ेगा? नंबर के ऊपर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। बट नीचे क्या हो जाएगा ऐसा करने से, ऐसा करने से है ना नीचे तो आपका क्या हो जाएगा टेन की पावर थ्री, ठीक है, और ऊपर आपका क्या आ जाएगा, फिर इसको कैलकुलेट करो तो एक सौ चार बट्टे हज़ार, तो zero point one zero four. ये भी क्या है आपका टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर, ठीक है। देखो आपके पास ये नंबर गिवन था, मैंने कुछ नहीं किया, मैंने ये नीचे डिनोमिनेटर उठाया नीचे का, इसका प्राइम फैक्टर किया, इसका प्राइम फैक्टर ओनली फाइव की फॉर्म में था, इसका मतलब ये टू की पावर जीरो फाइव की पावर, पावर थ्री इस फॉर्म में था, ठीक है। तो इसको मैंने कन्वर्ट किया किसमें, इस फॉर्म में, फिर ऐसे मेरे पास टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर आ गया। तो यहाँ से भी ये बात प्रूव होती है कि अगर आपका क्यू है, क्यू का प्राइम फैक्टर टू की पावर एन फाइव की पावर एम की फॉर्म में है तो वो एक टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर होगा, ठीक है। ठीक है जी, इतनी बात क्लियर है। तो आपकी भाई दो थ्योरम मैंने कराई है अभी, कौन सी, एक तो 1.5, उसके अंदर क्या है कि आपके पास एक्स क्या टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर है, तो मैं उसको देखो टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर है तो मैं उसको पी अपॉन क्यू की फॉर्म में कर, कन्वर्ट कर सकता हूँ, जहाँ पर क्यू का प्राइम फैक्टर हमेशा टू की पावर एन और फाइव की पावर एम की फॉर्म में होगा। या एन एम दिक्कत कर रहे हैं ना, तो आप ऐसे याद कर लो कि टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर को मैं पी अपॉन क्यू के फॉर्म में कन्वर्ट कर सकता हूँ, जहाँ पर क्यू है ना उसके प्राइम फैक्टर में ओनली टू और फाइव ही होंगे, ठीक है। और एक इसकी उल्टी थ्योरम है 1.6, वो क्या कहती है, अगर आपके पास कोई भी रेशनल नंबर है पी अपॉन क्यू की फॉर्म में जहाँ पर क्यू का प्राइम फैक्टर ओनली टू और फाइव को ही कंटेन करता है, तो वो नंबर हमेशा एक टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर ही देगा, ठीक है। मतलब उसका अगर आप डेसिमल एक्सपेंशन करोगे ना पी अपॉन क्यू का, तो हमेशा एक टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर देगा। ये उसका प्रूफ है। जैसे कि तीन बटे आठ था, तो इसका प्राइम फैक्टर क्या था, मैं, मैंने कि देखा कि मैंने ये ओनली टू की फॉर्म में है, तो मैंने जब कैलकुलेशन वगैरह लगाई तो वो टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर के अंदर कन्वर्ट हो गया, ठीक है। ऐसे ही तेरह बटे एक सौ पच्चीस था, इसका प्राइम फैक्टर ओनली फाइव को कंटेन करता था, फिर मैंने डेसिमल एक्सपेंशन देखा उसका तो बिल्कुल टर्मिनेटिंग मिला, ठीक है जी। तो आप दोनों थ्योरम से ये कंक्लूड करते हो कि कोई भी रेशनल नंबर जिसका, जिसका क्यू टू और फाइव को ही कंटेन करता है वो हमेशा एक टर्मिनेटिंग रेशनल नंबर होता है, ठीक है, टर्मिनेटिंग डेसिमल वाला रेशनल नंबर होता है। हो सकता है आपको ये चीज़ें समझ में ना आई हो, हो सकता है, ठीक है जी। अगर आपको ये चीज़ समझ में नहीं आई ना तो आप इस वीडियो का दोबारा देखोगे ना तो आपको कन्फर्म ये चीज़ समझ में आ जाएगी। बाकी आपकी थ्योरम है 1.7, उसको और करा देता हूँ मैं, ठीक है। और जब एक्सरसाइज करेंगे ना तब आपको ये चीज़ें बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाएगी। हो सकता है कि मतलब कि वो थ्योरम 1.7 करने के बाद भी आपको आ, एक दो परसेंट डाउट हो जाए, ठीक है, बट वो डाउट आपका एक्सरसाइज के अंदर ही क्लियर हो, क्योंकि ये चीज़ आप बिल्कुल नई चीज़ पढ़ रहे हो और बिल्कुल ही आप मतलब क्लियर करना चाहते हो ना इसको, तो आप इस वीडियो को दोबारा देख लो, ठीक है, आपको क्लियर हो जाएगा फिर। और फिर भी डाउट है फिर मेरे से बात करो, मैं बताऊंगा फिर। तो देखो आपकी जो थ्योरम 1.7 है ना, वो बस इतनी सी बात कहती है कि जैसे आपके पास वन अपॉन सेवन एक रेशनल नंबर था, ठीक है, ये रेशनल नंबर आपको पता था कि रिपीटिंग रिमाइंडर दे रहा था, सो इस वजह से ये क्या हो गया था, नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग, ऐसा हो गया था ना। तो अगर आप इसके बच्चे डिनोमिनेटर को देखते हो क्या को, देखो ये पी है ये क्या हुआ है, तो इसके क्या के अंदर है ना सेवन है, तो आप इसको फॉर्म मान लो तो ये मान लो कि टू की पावर जीरो मल्टीप्लाई फाइव की पावर जीरो मल्टीप्लाई सेवन, मतलब टू और फाइव के अलावा के अलावा सेवन भी है प्राइम फैक्टर के अंदर, प्राइम फैक्टर के अंदर, ठीक है। उस वजह से ये क्या हो गया, नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग। और मैंने आपको समझाया था दोनों थ्योरम में कि अगर प्राइम फैक्टर के अंदर ओनली टू और फाइव है ना तो ही वो टर्मिनेटिंग वाला है, अगर टू और फाइव के अलावा कुछ तीसरा नंबर भी आ गया ना तो वो भाई नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग वाला रेशनल नंबर हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर वही केस तो हुआ, यहाँ पर टू फाइव के अलावा सेवन आ गया, सेवन आते के साथ वो क्या बन गया, नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग, ठीक है। और यहाँ पर जितने भी केस थे ओनली फाइव है, ओनली टू है, टू और फाइव दोनों है, ठीक है, मतलब टू और फाइव ही घूम रहा है तो वो टर्मिनेटिंग हो रहा था हर बार। जब यहाँ पर भी टर्मिनेटिंग हो गया, यहाँ पर भी टर्मिनेटिंग हुआ, हो गया, ठीक है। और ऐसा ही क्या था कि वो टर्मिनेटिंग तो पहले क्या क्या चल रहा है, बट हमने जब उसका प्राइम फैक्टर किया तो टू और फाइव के फॉर्म में ही आया, ठीक है। ये देखो कितने आ रहे थे, ये जितने भी देख टर्मिनेटिंग है ये किसमें है, ये फाइव और टू को ही कंटेन करता है, ठीक है। ये टर्मिनेटिंग है, ये ओनली फाइव को कंटेन करता है, ये टर्मिनेटिंग है, ये ओनली टू को कंटेन करता है। मतलब कि टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर वाला है ना हमेशा टू और फाइव को ही कंटेन करेगा, ठीक है, या तो टू को या फाइव को या दोनों को, फाइव को और टू को, बट तीसरा नंबर कुछ नहीं आ सकता उधर, ठीक है। इतनी सी बात है। तो मैं एक फाइनल कंक्लूजन निकाल देता हूँ और वो कंक्लूजन आपने याद रखना है। बाकी ये जो समझाया है आप इसको स्नैप करना चाहो तो कर लो, ठीक है, कर ही लेना चाहिए आपको ताकि एग्जाम्पल आपकी कॉपी में साफ हो और आपको सब चीज़ें समझ में आ जाए। तो इसको भाई एक बार स्नैप कर लो इधर से, फिर मैं आपको फाइनल कंक्लूजन निकलवा देता हूँ आज का, फिर कर लेंगे कल एक्सरसाइज। कर लिया, इसको और कर लो स्नैप, इसको और छापो कॉपी में, इसको और छाप दो, यहाँ पर लिख लेना थ्योरम 1.7, ठीक है।
तो फाइनल कंक्लूजन ये निकल के आया मेरे पास कि let x equal to p upon q where p and q are co prime integers, bracket में लिख लेना, बी अ रेशनल नंबर, ठीक है। मतलब x equal to p upon Q be a rational number, ये मतलब एक रेशनल नंबर है जहाँ पर पी और क्यू के आपके को प्राइम नंबर। देन, देन दो रिजल्ट थे आपके। Number one, if prime factors of Q is in form of two n multiply five m, ठीक है, ब्रैकेट में लिख लो मीन्स, मतलब, मतलब क्या है इस बात का, इस बात का मतलब ये है कि क्यू का प्राइम फैक्टर ओनली दो, टू एंड फाइव को ही, को ही कंटेन करेगा। तो अगर मतलब कि क्यू का प्राइम फैक्टर टू और फाइव को कंटेन करता है तो then x equal to p upon Q है ना जो, it will be terminating decimal number. मैंने क्या लिखा कि x एक रेशनल नंबर है जिसका क्यू वाला प्राइम फैक्टर है वो ओनली टू और फाइव को कंटेन करता है, तो ये रेशनल नंबर क्या होगा, एक टर्मिनेटिंग डेसिमल नंबर होगा, ठीक है। इतनी बात क्लियर है। और दूसरा केस क्या था, दूसरा केस ये था भाई आपका कि यदि पी अपॉन क्यू में जो क्यू है उसका प्राइम फैक्टर दो और पाँच के अलावा कोई तीसरा नंबर कंटेन करेगा तो वो फिर नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग हो जाएगा, ठीक है। तो लिखो इसको, if prime factors of Q contains contains some other other prime integer than 2 and 5। मतलब कि क्यू का जो प्राइम फैक्टर है ना वो 2 और 5 के अलावा किसी और इंटीजर को कंटेन कर गया तो वो कौन सा होगा, non terminating but repeating. Then x equal to p upon क्या हुआ है ना, वो भाई it will be non terminating but repeating in nature. Rational number तो होगा ये, बट ये वाला होगा, ठीक है, समझ में आया? तो भाई कुछ नहीं है, जब भी आपके पास पी अपॉन क्या हो, क्या के प्राइम फैक्टर करो, उसके अंदर टू एंड फाइव है तो वो टर्मिनेटिंग है, टू एंड फाइव के अलावा कुछ और है, कुछ और, अबे टू एंड फाइव के अलावा कुछ और है तो नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग, ठीक है। इतनी बात दिमाग में रखनी है। तो बस आपको कुछ नहीं करना, वो एक रेशनल नंबर देता चलेगा पी अपॉन क्या होगी फॉर्म में, वो पूछेगा भाई टर्मिनेटिंग या नॉन टर्मिनेटिंग, ठीक है। तो आप क्या करोगे, क्या उठाओगे, क्या के प्राइम फैक्टर करोगे, उसके प्राइम फैक्टर में टू और फाइव दिखाई देता है तो, तो भाई वो टर्मिनेटिंग है। अगर टू और फाइव के अलावा कुछ और दिखाई देता है तो नॉन टर्मिनेटिंग बट रिपीटिंग हो जाएगा, ठीक है। तो कुछ नहीं करना, बस इसका प्राइम फैक्टर करना हल्का सा, और आपके पास आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इतनी सी बात थी कि आज की क्लास की। और भाई बाकी अब भी अगर आपको कुछ डाउट है तो मेरे को कमेंट सेक्शन बताओ, उधर से क्लियर करूँगा। इधर लिख लो, एक बात और लिख लेना कि एन आपका zero one two three S on infinite तक जाएगा, एम भी आपका zero one two three S on infinite तक कुछ भी हो सकता है, ठीक है।
तो इस चीज़ को आप स्नैप कर लो कॉपी में, ये है आपका मेन कंक्लूजन, ठीक है। ये आपने बिल्कुल fairly as it is copy में नोट डाउन करना है। इसके बाद एक्सरसाइज कर लेंगे आपकी। करो इसको नोट डाउन, स्नैप करो इसको, इसको भी कर लिया। तो भाई कल करेंगे एक्सरसाइज।